NCTE ने नया एलिजिबिलिटी रूल कह लीजिए या एक क्लैरिफिकेशन दी है सीटेट एलिजिबिलिटी पे कि क्या मान्यता रहेगी। ये बहुत बड़ी कंफ्यूजन रहती है बहुत बार कि फर्स्ट ईयर में है तो क्या हम सीटेट का एग्जाम दे सकते हैं अगर अपनी टीचिंग ट्रेनिंग के फर्स्ट ईयर में। टीचिंग ट्रेनिंग बोले तो कोई भी बीटीसी, डीएलएड, बीएड, बीएलएड, कोई भी आपका टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स जिसमें आप ट्रेनिंग ले रहे हैं टीचिंग की, मतलब टीचर बनने के लिए। तो इसके फर्स्ट ईयर में आप अगर हैं और आपके एग्जाम्स हो गए हैं और रिजल्ट आ गया है तो हम दे पाते हैं कि नहीं दे पाते, इस तरह की बहुत सारी बातें चलती थी। सेकंड ईयर में ही दे सकते हैं या फिर क्या रहता है, इस पर भी क्लैरिटी सीटेट के नोटिफिकेशन में भी उस हद तक नहीं रहती। अगर आप देखेंगे तो सीटेट के नोटिफिकेशन में भी हमेशा यही लिख के आता है कि मान लीजिए 2020 में आपकी टीचिंग ट्रेनिंग कंप्लीट होगी तो उस केस में अब फर्क नहीं पड़ता आप फर्स्ट ईयर में कि सेकंड ईयर में, अगर 2020 में कंप्लीट होगी तो आप एलिजिबल हैं, इस तरह से रहती थी चीजें। लेकिन अभी इन्होंने ये चीज बिल्कुल ही क्लियर कर दी है, जो एनसीटीई आपकी रेगुलेटरी बॉडी है जो पूरा टीचिंग के जितनी भी चीजें होती हैं उनको कंट्रोल करती है, national council for teacher education, जानेंगे तो हम ये कह सकते हैं, ये सीटेट का बैच है जो करियर लैब पे आया हुआ है, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो देख सकते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं तो ये कह सकते हैं हम यहाँ कि चाहे परस्यूइंग मतलब आप कर रहे हैं किसी चीज को परस्यू कर रहे हैं, है ना, लक्ष्य है कि आप कंप्लीट कर देंगे। दूसरी चीज अपियरिंग हम कह देते हैं कि भाई अभी अपियरिंग में है, यानी आप बीएड के सेकेंड ईयर में हो सकते हो, बीटीसी के या जेबीटी के, डीएलएड के सेकेंड ईयर में हो सकते हो, फर्स्ट ईयर में हो सकते हो। तो मतलब आपने एडमिशन ले लिया है और आप परस्यू कर रहे हैं, that means अब आप एडमिटेड हैं उस इंस्टीट्यूशन में, ठीक, या उस कोर्स में, किसी भी टीटीसी, कोई भी टीचर ट्रेनिंग कोर्स ये हो सकता है जिसमें आप एडमिटेड हैं। 2011 से अब तक अगर आपने, मतलब क्योंकि जो अभी नियम आया था वो ये था कि अगर आपने एक बार सीटेट क्वालिफाई कर लिया तो वो लॉन्ग रन के लिए हो गया, लाइफ टाइम के लिए हो गया, चाहे 2011 से अब तक आपने कभी भी किया हो, यानी ये नियम जो है रेट्रोस्पेक्ट में लागू होता था। तो ये वही कह रहे हैं कि 2011 से अब तक जो भी एलिजिबिलिटी के नियम है उसके आधार पे जो परस्यूइंग है उसका मतलब है कि आपने चाहे वो फर्स्ट ईयर में दिया हो, सेकंड ईयर में दिया हो, यहाँ फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की खैर बात भी नहीं हुई है, इन्होंने सिंपल कहा है कि आपने एग्जामिनेशन से हमें कुछ नहीं लेना देना, आप बस टीचिंग ट्रेनिंग कर रहे हो। तो सिंपल तरीका हो गया कि अब जब भी फॉर्म आएगा, जो कि इस मंथ या नेक्स्ट मंथ हर हालत में आने ही है, आप फॉर्म फिल कर देंगे और चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, अभी अभी एडमिशन लिया हो अपने टीचिंग ट्रेनिंग में, फॉर्म फिल करेंगे मस्त तरीके से एक ही बार में क्वालिफाई करके और अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देंगे बेफिक्र होके, क्योंकि कई बार होता है कि मान लो छह महीने पेपर नहीं हुआ या अब तो साल में एक बार ले रहे हैं, तो आपको टेंशन नहीं है उस केस में। अच्छा, इसमें एक और क्वेश्चन आता है कि मान लीजिए किसी के नाइन्टी मार्क्स आए, पहली बार पेपर देने पे नाइन्टी मार्क्स आए और वो आप अपियरिंग में थे अपने टीचिंग ट्रेनिंग के, अब नेक्स्ट टाइम आपको नंबर बढ़ाने हैं इसलिए आप दोबारा पेपर दे रहे हो, ऐसे आपका मन है, है ना, फर्क कुछ खास पड़ता नहीं है, तो आपको यह है कि भाई इस बार एक सौ बीस आ जाएंगे, वो एक सौ बीस हो सकता है आ गए, अगर नहीं आए मान लीजिए अब नाइन्टी से कम पे तो खैर इसको यहाँ पे नाइन्टी नाइन कर लेते हैं, आपके नाइन्टी नाइन मार्क्स आए थे, एक सौ बीस चाहिए थे, आपने एक सौ बीस के लिए मेहनत की बट नंबर आ गए नब्बे इस बार, है ना।
तो अब कई लोगों को ये डर रहता है कि ये 90 कहीं फाइनल तो नहीं हो जाएंगे, अगर मेरे पहले 99 थे तो कम तो नहीं हो जाएंगे या बढ़ेंगे कैसे। तो ये आपके हाथ में होता है कि आपने चाहे छह बार सी टेट दिया हुआ हो या टेट दिया हो दिया हुआ हो, आपको किस ईयर का सर्टिफिकेट लगाना है, तो वो आपकी मर्जी है कि आप ये तीन सर्टिफिकेट हैं, मान लीजिए जैसे मेरे पास छह सात सर्टिफिकेट होंगे ही, ढूंढ ढांड के मिल जाएंगे तो, है ना, टीचिंग ट्रेनिंग से ऐसी मजाक मजाक में दे देते थे तब तो हम, तो अगर हम बात करें तो आप इनमें से जो चाहें वो अपनी मर्जी से यूज कर सकते हैं सर्टिफिकेट, जब भी आप जॉब के लिए अप्लाई करेंगे। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। शुभम चौधरी कह रहे हैं how to purchase CTET batch now, तो वही तरीका है, सिंपल करियर will app download करेंगे, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और वहां जाके अभी भी डिस्काउंट है, शायद फिफ्टींथ अगस्त तक चलेगा क्योंकि इस बार इंडिपेंडेंस डे का कुछ है स्पेशल। फिर बाद में उन्होंने अगेन वही बात कह दी है कि जो गाइडलाइंस हैं आपकी टेट की, ग्यारह दो हज़ार ग्यारह फरवरी दो हज़ार ग्यारह से जो ये कहानी शुरू हुई है आपकी टेट की, तो उस केस में जो उनके एलिजिबिलिटी के रूल है, मान लीजिए आपने आज तक भी अगर कभी किया होगा क्वालिफाई तो वो क्वालिफाई माना जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वो नियम जो है कि लाइफ लॉन्ग हो गया, वो रेट्रोस्पेक्ट में लागू होता है। रेट्रोस्पेक्ट बोले तो कि जब से शुरू हुआ है, पूर्व पीछे जाके भी लागू हो जाएगा। तो ये छोटी सी बात थी, इसको लेकर के आप लोग काफी परेशान थे कि की वैकेंसी इस साल आने की उम्मीद है, बस उम्मीद ही लगा रहे हैं हम लोग इतने टाइम से। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, इसमें दो तीन पैराग्राफ है, तीन ही पैराग्राफ हैं जो काम के हैं। इस चीज को लेकर आप लोग बैचेस में भी परेशान थे, आज क्लासेस में भी। आज जो सीटेट के बैच में वो वाली क्लास नहीं हुई है, आज एक और क्लास हुई है, मैं एक्चुअली क्लासेस कम ले रही हूँ दो दिन से, तबीयत थोड़ी ढीली है। तो ये एक छोटी सी बात हुई, और भी कुछ चीज़ें हैं। सीटेट एक बार डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन अपना निकाल दे तो हमारे लिए भी इजी हो जाएंगी चीज़ें प्लान करना। बाकी सिलेबस वगैरह में कोई चेंज एज सच होगा नहीं, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम हुआ था अभी, उसी में थोड़े बहुत चेंजेस इन्होंने कर दिए थे। ठीक, इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो आप अभी भी कमेंट्स में पूछ सकते हैं। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कर सकते हैं, कमेंट्स में बता भी सकते हैं अपने विचार।